तो Pushpraj उर्फ पम्मी जैन के ठिकाने पर छापेमारी जारी है। कन्नौज में करीब बत्तीस घंटे से IT का छापा चल रहा है। मोहम्मद याकूब के ठिकानों पर IT raid जारी है। याकूब के घर काफी मात्रा में कैश मिलने की आशंका है। नोटों के गिनने के लिए कैश काउंटिंग मशीन भी मंगवा ली गई है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी नकदी यहां पर बरामद हो रही है कि कैश काउंटिंग मशीन मंगवाई गई है और नोटों को गिनने के लिए ये मशीनें मंगवाई गई हैं। तो Pushpraj और पम्मी जैन के ठिकाने पर छापेमारी जारी है और देखिए ये जो कैश काउंट करने के लिए मशीन है वो मंगवा ली गई है और इन्हीं के जरिए अब नकदी जो रकम है उसे गिना जाएगा। मोहम्मद याकूब के ठिकाने पर भी IT की छापेमारी जारी है। याकूब के घर भी काफी मात्रा में कैश मिलने की बात सामने आ रही है, आशंकाएं हैं और इसी वजह से कैश काउंटिंग मशीनें मंगवाई गई हैं।